नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का StudyIQ PCS channel पर। मेरा नाम है अभिषेक और bihar ki khabar में आप सभी का स्वागत है। आज हम दो नई खबरें डिस्कस करने वाले हैं आपसे इस वीडियो में। इन दोनों खबरों के जो टाइटल हैं वो आप देख सकते होंगे। The titles are Bihar में विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बन रहा है। कब से बनना स्टार्ट हुआ था, किस जिले में बन रहा है, कब तक इसके बन जाने की संभावना है, सारी चीजें डिस्कस करने वाले हैं आज। दूसरी जो न्यूज है उसका टाइटल है कोसी मेची लिंक परियोजना। कोसी और मेची नदियां हैं, इनको लिंक किया जा रहा है, इनको जोड़ा जा रहा है। तो इससे कुछ करंट अफेयर्स में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि कहां से इन आ, नदियों की उत्पत्ति होती है, किस देश से होती है, किस जगह से होती है, ये सब चीजें, और ये बिहार को कैसे प्रभावित करने वाली हैं। तो इन सब चीजों को आज हम डिस्कस करेंगे। ये हमारे टाइटल्स है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमारे कुछ साथी जो कि बिल्कुल बेसिक लेवल से, बिल्कुल बेस लेवल से तैयारी करना चाहते हैं स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशंस की, और स्पेसिफिकली उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब, असम, वेस्ट बंगाल और जम्मू एंड कश्मीर, इन स्टेट पीसीएस की, तो StudyIQ PCS की तरफ से लॉन्च किए गए संकल्प बैच फोर में, Foundation संकल्प बैच फोर में आप एडमिशन ले सकते हैं। आज एडमिशन इसमें क्लोज हो रहे हैं, तो आज एडमिशन क्लोज हो रहे हैं तो दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला, क्योंकि इसमें एक सेल भी है जो कि आज ही समाप्त हो रही है। You can see here September bonanza sale, सितंबर का, सितंबर महीने का ये आखिरी दिन है और ये सेल चल रही है। मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलने वाला है अगर आप एकेएस लाइव कोड का यूज करेंगे। एकेएस लाइव कोड का यूज करेंगे, आप मेरी मेंटरशिप भी ले सकते हैं। जब आप एकेएस लाइव कोड का यूज करने, करेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलेगा। The course will be of nine thousand triple nine, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे का आपका कोर्स हो जाएगा। मेंटरशिप मिलने वाली है आपको इसमें, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस इसमें करवाई जाएगी पूरे कोर्स ड्यूरेशन में, जो कि दो साल का होने वाला है, चौबीस महीने का रहेगा। आपको वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं जो कि आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आप अनलिमिटेड टाइम से इनको देख सकते हैं। लाइव तो रहेगा ही, रिकॉर्डेड में भी मिल जाएगा। आ, दूसरी इंफॉर्मेशन ये है कि इसमें टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी, कहीं और से कुछ भी परचेज करने की जरूरत नहीं है। एक बार स्टार्ट करना है, अच्छे से स्टार्ट कीजिए और भरोसा कीजिए StudyIQ PCS पे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला जो न्यूज थी वो थी हमारी कि भाई बिहार में दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर का निर्माण हो रहा है। You can see here एक रेप्लिका की तरीके से एक इमेज भी बनाई गई है जिस तरीके से बनाया जाएगा, और ये सबसे बड़ा मंदिर है। किससे कंपैरिजन किया गया है वो भी देख लेते हैं। देखिए, मंदिर का निर्माण जो है पटना से 120 किलोमीटर दूर किस जिले में हो रहा है? पूर्वी चंपारण। डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? ईस्ट चंपारण। पूर्वी चंपारण जिले में इसका निर्माण किया जा रहा है। ठीक है, पटना से 120 किलोमीटर दूर है, क्योंकि पटना जो है वो राजधानी है बिहार की, तो फिर वहां से डिस्टेंस को बताना ये जरूरी है।
फिर आते हैं, कौन सा मार्ग है? केसरिया चकिया मार्ग है, कैथवलिया बहुआरा गांव है और तीन दशमलव सात सात छह लाख वर्ग फीट भूमि पर, ये बहुत बड़ी चीज है, ठीक है। एरिया देखिए तीन दशमलव सात छह लाख वर्ग फीट का जो एरिया है इसमें मंदिर बनाया जाएगा, बहुत बड़ा बनने वाला है। और ये आ, ऐसा एस्टिमेट है कि आ, जो अयोध्या में राम मंदिर जो बना हुआ है 22 जनवरी को, जिसमें प्राण प्रतिष्ठा भी करवाई गई थी, उससे भी बड़ा, उससे भी लगभग तीन गुना बड़ा, उससे लगभग तीन गुना बड़ा ये मंदिर बनने वाला है Bihar में। क्यों इंपॉर्टेंट है ये? Bihar के टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से काफी इंपॉर्टेंट है। रिसेंट में भी अभी न्यूज आई थी कि भाई गोवा से ज्यादा टूरिज्म जो है वो Bihar में होता है, टूरिज्म से जो रेवेन्यू आता है वो Bihar में आता है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। और उसी पर्सपेक्टिव में अगर हम इसको भी देखते हैं कि ये अगर बन के तैयार हो जाएगा, ये मंदिर अगर बन के तैयार हो जाएगा, तो इंडिया से जो अन्य अन्य जो राज्य हैं, स्टेट्स हैं, वहां से आने वाले जो टूरिस्ट होंगे वो तो होंगे ही, अन्य देशों से आने वाले भी टूरिस्ट होंगे जो कि Bihar में आएंगे। तो ये जो मंदिर है, रामायण मंदिर जो है, ये बनने वाला है Bihar के पूर्वी चंपारण में, और ये आपके रेवेन्यू को भी बढ़ाएगा, टूरिज्म से होने वाले जो रेवेन्यू है उसको भी बढ़ाएगा, साथ ही राजस्व को बढ़ाएगा, और साथ ही साथ ये रामायण सर्किट का पार्ट भी रहेगा, रामायण सर्किट का पार्ट भी बन जाएगा। तो यहाँ पे हमने देखा कि कौन सा जिला यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में और इंफॉर्मेशन देखते हैं। पहला इंफॉर्मेशन इसमें कि इसकी लंबाई कितनी होगी, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के बारे में देख लेते हैं। लंबाई इसकी रहेगी 2800 फीट, चौड़ाई रहेगी 1400 फीट और साथ में ऊंचाई रहेगी 405 फीट। 405 फीट मतलब ये देखा जाए तो कंपैरिजन इसका किसके साथ किया गया, बहुत बड़े बड़े जो मंदिर हैं पूरे विश्व के उनके साथ किया गया। इसमें विशेषता यह है कि इसमें 22 गर्भगृह होंगे, सैंक्टम सैंक्टोरम जो गर्भगृह बोलते हैं हिंदी में उसको, 22 होंगे, और इसमें जो डोम्स हैं, जो गुंबद हैं, वो 12 होंगे। 12 गुंबदों वाला और 22 सैंक्टम सैंक्टोरम वाला, जो कि जिसको गर्भगृह बोला जाता है, ये मंदिर बनने वाला है। बहुत भव्य बनेगा, बहुत ही अच्छा मंदिर बनने वाला है। 2023 में इसका जून महीने में इसको स्टार्ट किया गया था और अभी बन रहा है और अच्छी खासी स्पीड में ये बनता चला जा रहा है। 2025 तक इसके बनने की पूरी संभावना है, समाप्त होने की। द टेम्पल आर्किटेक्चर, यहाँ के जो टेम्पल की वास्तुकला है वो देख लीजिएगा। टेम्पल की जो वास्तुकला है वो कंपेयर किया गया है इसको, और एक तरीके से uh, जो uh, लिया गया है उसको वो अंगकोरवट, कंबोडिया के अंगकोरवट, रामेश्वरम के रामनाथ स्वामी और मदुराई के मीनाक्षी मंदिर से प्रभावित है, ठीक है, प्रेरित है। तो ये तीनों मंदिर जो हैं इनकी जो वास्तुकला है उसको यहाँ पर रेप्लिकेट किया जाएगा। बड़ा मंदिर भी बनेगा, अच्छा खासा एरिया भी होगा। और मैंने आपको बताया कि ये किस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, टूरिज्म पर्सपेक्टिव से।
रिलीजियस टूरिज्म, धार्मिक पर्यटन की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। रेवेन्यू भी आएगा राज्य को, राजस्व भी आने वाला है, जिससे एक अच्छा पर्सपेक्टिव, अच्छी इमेज जाने वाली है बिहार राज्य की अन्य राज्यों के में और अन्य देशों में भी। तो ये हमने पढ़ लिया पहली न्यूज के बारे में। अब आते हैं अगली न्यूज पर। अगली न्यूज आती है हमारी, वो है कि डाउन टू अर्थ की न्यूज में भी था ये चीज। देखिए बिहार जो में कोसी लिंक, कोसी और मेची लिंक परियोजना है, इसके बारे में मेंशन किया गया है बजट 2024 और 25 में भी। Union budget 2024-25 fuels hopes for Bihar's long awaited Kosi Mechi this river link project, but experts vary. देखिए इसके बारे में हमेशा चीजें चलती रहती हैं कि एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि ये आ, सही है या फिर नहीं है, ये सब चीजें अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए कहां पर है ये कोसी एंड मेची। कोसी नदी नदी जो है इसके बारे में सभी लोग जानते हैं। कोसी को बिहार का शोक बोला जाता है। सबसे ज़्यादा जो बाढ़ कराने वाली जो नदी होती है ये बिहार में, ये नेपाल की तरफ से आ रही होती है। और इसका जो ड्रेनेज एरिया है, वो कैचमेंट एरिया जो है वो कहाँ से है, वो लगभग एवरेस्ट और कंचनजंगा के पास वाला जो है वहाँ से कैचमेंट एरिया है। पानी जो है उस जगह से रिसीव होकर आगे की तरफ बढ़ता है, नेपाल से होते हुए वो इंडिया में प्रवेश करता है। ठीक है, मैप में भी अभी देखेंगे। दूसरी है मेची। मेची जो रिवर है ये एक सहायक नदी है महानंदा की, महानंदा रिवर जो कि और बिहार में पूर्व की तरफ है, ठीक है, कोसी के और पूर्व की तरफ है, उसकी ये एक सहायक नदी है मेची। ठीक है, तो उनका उनके बीच में एक लिंकिंग की जा रही है, उनको जोड़ा जाएगा। तो इसके बारे में बहुत सारे कंसर्न्स भी हैं, लोगों के भी कंसर्न्स हैं और एक्सपर्ट्स के भी कंसर्न्स हैं कि क्या आगे चीजें होंगी और किस तरीके से डेवलपमेंट्स होने वाले हैं। आ, क्यों इंपॉर्टेंट है? दो चीजें इंपॉर्टेंट है भाई कि वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट, जल संसाधन प्रबंधन के लिए इसको किया जा रहा है। दूसरा जो पर्सपेक्टिव बताया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से लिंक करने के लिए वो है कि इरिगेशन फैसिलिटीज जो है वो बिहार में इसको बढ़ाया जाएगा, इस लिंक परियोजना से प्रभावित होंगी और पॉजिटिवली अफेक्ट होंगी। इसके बारे में देखते हैं कि कि कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है। देखिए मिनिस्ट्री हमेशा पूछ सकते हैं कि कौन सी मिनिस्ट्री इस परियोजना के लिए इन्वॉल्व है। तो you can see the name of the ministry is union ministry of Jal Shakti, Jal Shakti मंत्रालय, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब आते हैं जरा देखते हैं कि मैप में ये लिंक कौन कौन से कहां पे बन रहा है। आप मैप में देख पा रहे होंगे यहां पर तीन नाम लिखे हुए हैं। देखो जो कोसी रिवर है उसकी तीन प्रमुख जलधाराएं हैं, वो आप आगे जाके मिलती हैं तो बिहार में एक कोसी रिवर का निर्माण करती हैं। देखिए सप्तकोसी जो कि ये बड़ा सा एक मोटी सी धारा दिखाई दे रही है सप्तकोसी, इसके पहले आती है सन कोसी, अरुण कोसी और तमुर कोसी। सन कोसी, यहां पर अरुण कोसी और तमुर कोसी, ये तीनों जलधाराएं मिलती हैं और ये प्रमुख तीन जलधाराएं हैं, इनके मिलने के बाद में सप्तकोसी निर्माण हो रहा है। इसके बाद जो मेची रिवर है, मेची रिवर के बारे में जान लेते हैं, वो है महानंदा की सहायक नदी, यहां से जा रही है। इसके बीच में ये जो रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है ये है कोसी मेची लिंक, इस तरीके से इसको जोड़ा जाएगा, ठीक है। कोसी यहां से मेची लिंक, ये हो गया। मैप में आपने देख लिया कि किस तरफ कौन कौन सी नदियों का की जगह है। ऐसा पूछ सकते हैं कि जो मेची रिवर है वो किस साइड पे है, ठीक है। वो कोसी जहां पे मिल रही है, अरुण कोसी है या फिर तमुर है या फिर सन कोसी है, इसके पूर्व में है या फिर पश्चिम में है। तो you can see in the map कि यहाँ पर लिंक किया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा इन नदियों को। और जो रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट है, रिवर लिंकिंग परियोजना है, नदी जोड़ो जो परियोजना है, उसी दृष्टि में इसको भी स्टार्ट किया गया है, बनाया जा रहा है। देखिए कंसर्न्स क्या क्या आते हैं यहाँ पे, ये मेंस के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। तो कंसर्न्स क्या क्या है, लोगों ने विरोध जताया है इसमें, जो लोग हैं वहां के, उनका ये कहना है कि भाई ये जो है पूरी तरीके से जो बाढ़ आने वाली जो कंडीशंस होती हैं उनको रिजॉल्व नहीं कर पाएगा। तो लोगों का कहना है, जो कि लोग बिहार के रहने वाले हैं, बिहार और नेपाल के रहने वाले हैं, उनका ये कहना है कि लिंक परियोजना जो है इससे जो समस्या है, तो ग्राउंड लेवल पे जो समस्या आती है वो सॉल्व नहीं हो, हो पाएगी पूरी तरीके से। तो ऐसा लोगों का कहना है। पहला जो पॉइंट है वो ये कहता है कि इसमें पारिस्थितिक प्रभाव पड़ने वाला है, इकोलॉजिकल इंपैक्ट्स पड़ेंगे। डेफिनेटली इकोलॉजिकल का मतलब है कि भाई नदियों को अगर जोड़ा जाएगा तो वो उनका नेचुरल कोर्स तो नहीं है, नदियों का पानी अगर डाइवर्ट कर दिया जाएगा तो वो प्राकृतिक रूप से जो नदी प्रवाहित हो रही थी वो तो प्रभावित हो गई। अब क्या है कि जिस जगह पे इससे पहले यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये जो सप्तकोसी बन रही है, यहाँ पर तो डाइवर्जन हो गया, प्रभावित हो गई, तो जितना पानी आगे की तरफ जा रहा था वो आगे आने वाली जितनी भी नेचुरल चीज़ें होती हैं उनके उनमें पानी को पहुंचाया जाता है, पानी को डाइवर्ट किया जाता है, वो भी प्रभावित होगा। तो अल्टीमेटली अगर देखते हैं कि पारिस्थितिकी जो है वो प्रभावित होने वाली है, और यहाँ से इस रिवर्स के अगर वाटर में कमी आएगी, पानी के लेवल में कमी आने वाली है क्योंकि डाइवर्ट हो जाएगा, तो आगे आने वाले जितने भी एरियाज हैं वहां पर अगर पानी डाइवर्ट हो रहा है, अगर सिंचाई के लिए डाइवर्ट हो रहा है या फिर वनों के लिए भी डाइवर्ट हो रहा है, तो डेफिनेटली वहां पर पारिस्थितिकी प्रभावित होगी। ये बात होगी। इसके अलावा मछलियों से रिलेटेड करते हैं, ठीक है, मछलियों का जो एक जलीय जो जीव होते हैं उनका भी पारिस्थितिक तंत्र होता है, वो भी प्रभावित हो सकता है। तो ये कंसर्न्स हैं, ये एक्सपर्ट्स का भी कहना है। दूसरा आता है इकोनॉमिकल इंपैक्ट्स, जो निचले इलाकों में, मतलब निचले का मतलब है कि जहां पे डाइवर्जन किया जाएगा, यहाँ पर नीचे वाले रहने वाले जितने भी लोग हैं जो कि जल संसाधन जो है इसी पर निर्भर करते हैं, उनकी जो आय है इसी पर निर्भर करती है, उनकी इनकम इसी पर डिपेंडेंट रहते हैं वो, तो उनका ये कहना है कि भाई इकोनॉमिकल इम्पैक्ट पड़ेगा उनकी जेब पर। तो ये पॉइंट आपको समझना पड़ेगा कि कौन से लोग हैं ऐसे जो कि कह रहे हैं कि इकोनॉमिकल इम्पैक्ट पड़ने वाला है, ठीक है, वो लोग जो कि निर्भर करते हैं, ठीक है, उनकी जो आय है वो निर्भर करती है, मछलियों का को पकड़ते हैं, जो जो नौका से ये सब चीज़ें पकड़े जाते हैं, मछलियों को पकड़ते हैं, ये उन पर आर्थिक प्रभाव पड़ सकता है। थर्ड इज, ये एक्सपर्ट्स का भी कहना है कि will this linking completely eradicate the floods in the affected areas, क्या इस जोड़ने से प्रभावित हो जाएगा पूरा जितना भी एरिया होगा वो बाढ़ से पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो क्या ऐसी चीजें हैं, ऐसा हो सकता है? तो ये न्यूज इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। ये चीज हमने देखी, ये कंसर्न्स हैं बेसिकली जो कि हमें समझना पड़ेगा और मेंस के पर्सपेक्टिव से ये चीज काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। चलिए, तो ये थी आज की न्यूज। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल लिंक है learn and grow with Abhishek, आप यहाँ पे जुड़ सकते हैं मुझसे। इस क्यूआर कोड को भी आप स्कैन करके मुझसे जुड़ सकते हैं। डिस्कशन ग्रुप है discuss and grow with Abhishek and email ID is abhishek dot Singh at the rate study I Q dot com. अगर आप मैपिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैपिंग के लिए आप ज्योग्राफी थ्रू मैप्स नाम से सर्च कर लेंगे StudyIQ PCS चैनल पर भी, तो वहां पर आपको सीरीज मिल जाएगी। इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट जो हैं यहाँ पर आपके क्लियर हो जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, take care everyone, good bye.